नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से हाजिर हैं एक नई वैकेंसी के साथ और इस वीडियो में उस वैकेंसी की डिटेल से बात करेंगे, तो वीडियो को शुरू से एंड तक जरूर देखें ताकि आपसे कोई डिटेल मिस ना हो। वीडियो में दी गई जानकारी कैसी लगी कमेंट कर ज़रूर बताएं। आगे बात करते हैं तो ये वैकेंसी निकली है एनएचएम रायपुर छत्तीसगढ़ के द्वारा और इसमें अगर हम बात करते हैं तो इसके जो एनएचएम की वैकेंसी है तो कॉन्ट्रैक्ट बेस की वैकेंसी है और ये कॉन्ट्रैक्ट पीरियड है आपका 2024 तक रहने वाला है। वित्तीय वर्ष 2023-24 के लिए यानी 24 तक ये अप्रैल तक मान के चलते हैं कॉन्ट्रैक्ट पीरियड रहेगा आपका। आवेदन है वो आपको निर्धारित प्रपत्र आगे दिखाएंगे यानी एप्लीकेशन फॉर्मेट आगे दिखा देंगे, उस एप्लीकेशन फॉर्मेट में आपको भेजना है। रजिस्टर्ड डाक, स्पीड पोस्ट या रजिस्ट्री से दिनांक चौदह छः दो हज़ार तेईस से पहले पहले यानी चौदह जून से पहले पहले आपको अप्लाई करना है। पोस्टों की बात करते हैं तो एएनएम की पोस्टें सबसे पहले देख सकते हैं, बारह हज़ार रुपये पर मंथ पेमेंट है, तीन पोस्टें हैं और इसके लिए बारहवीं पास होनी चाहिए, साथ में एएनएम का डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए और छत्तीसगढ़ नर्सिंग काउंसिल का रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। साइकियाट्रिक नर्स की बात करें तो यहाँ पर एक पोस्ट है और इसमें अगर हम बात करते हैं तो आपके पास एमएससी साइकियाट्रिक नर्सिंग या फिर बीएससी नर्सिंग और डिप्लोमा कर रखा है साथ में साइकियाट्रिक नर्सिंग का, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। छत्तीसगढ़ नर्सिंग काउंसिल में आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, दो साल का एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए। डेंटल असिस्टेंट की एक पोस्ट है, बारह हज़ार रुपये पर मंथ पेमेंट मिलेगा और इसके लिए बारहवीं पास किया और साथ में एक साल का कोर्स कर रखा है डेंटल असिस्टेंट का, डेंटल हाइजीनिस्ट का, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। दो साल का एक्सपीरियंस भी आपको यहाँ पर चाहिए होगा। टीबीएचबी के लिए अगर बात करें तो एक पोस्ट है, इसके लिए आपने ग्रेजुएशन कर रखा है और या फिर बारहवीं पास करके और साथ में M P W, L H W, A N M, health worker certificate course कर रखा है तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद टेक्निकल असिस्टेंट की एक पोस्ट है, इसके लिए डिप्लोमा होना चाहिए डीफ एंड हियरिंग हैंडीकैप्ड के अंदर। नर्सिंग ऑफिसर आईसीयू के लिए पोस्टें हैं, आठ पोस्टें, सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ पेमेंट दे रखा है। बीएससी नर्सिंग या जीएनएम कर रखी है और छत्तीसगढ़ नर्सिंग काउंसिल में रजिस्ट्रेशन है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। सिक्योरिटी पर्सन की पोस्ट हैं, चार पोस्ट हैं, इसके लिए देख सकते हैं आप क्वालिफिकेशन। ब्लॉक डाटा मैनेजर की पोस्टें हैं, सेक्रेटरियल असिस्टेंट की पोस्टें देख सकते हैं। उसके बाद फिजियोथेरेपिस्ट की एक पोस्ट है, इसके लिए बैचलर डिग्री होनी चाहिए, फिजियोथेरेपिस्ट यानी बीपीटी होनी चाहिए। उसके बाद क्लास फोर्थ के लिए पोस्टें हैं, यहाँ पर दस पोस्टें हैं, पाँचवीं पास इसके लिए होने चाहिए। जूनियर सेक्रेटरियल असिस्टेंट एलडीसी के टोटल सात पोस्टें हैं, इसके लिए बारहवीं पास होना चाहिए और एक साल का डिप्लोमा कोर्स किया हुआ होना चाहिए। उसके बाद देख सकते हैं सीनियर ट्रीटमेंट सुपरवाइज़र की पोस्टें हैं, पांच पोस्टें हैं, इसके लिए परमानेंट टू व्हीलर का आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए, बैचलर डिग्री की होनी चाहिए। सेक्रेटरियल असिस्टेंट की यहाँ पर एक पोस्ट है। एएनएम की अगर बात करें तो टोटल छः पोस्टें हैं, बारह हज़ार रुपये पर मंथ पेमेंट मिलेगा। बारहवीं पास की है और एएनएम का डिप्लोमा कर रखा है और छत्तीसगढ़ नर्सिंग काउंसिल में रजिस्ट्रेशन है तो आप अप्लाई कर सकते हैं।
उसके बाद संगवारी के लिए यहाँ पर अलग अलग प्रकार की पोस्ट हैं। पीयर सपोर्टर की दो पोस्ट हैं। नर्सिंग ऑफिसर के यहाँ पर फिर से आठ पोस्ट है, सोलह हज़ार रुपये पर मंथ पेमेंट मिलेगा। इसके लिए बीएससी नर्सिंग या जीएनएम कोर्स कर रखा है और छत्तीसगढ़ नर्सिंग काउंसिल में रजिस्ट्रेशन है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। स्टाफ नर्स एनआरसी के लिए टोटल एक पोस्ट यहाँ पर देख सकते हैं। इसके लिए भी बीएससी नर्सिंग या जीएनएम किया तो अप्लाई कर सकते हैं। नर्सिंग ऑफिसर के लिए अलग यहाँ पर देख सकते हैं, एनयूएचएम के अंदर टोटल पाँच पोस्ट हैं, सोलह हज़ार पाँच सौ पर मंथ पेमेंट मिलेगा। यदि आपने बीएससी नर्सिंग जीएनएम कर रखा है और नर्सिंग काउंसिल में छत्तीसगढ़ नर्सिंग काउंसिल में रजिस्ट्रेशन है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद अगर बात करें तो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, देख सकते हैं W W dot Raipur dot government dot in. इस पर जाकर आप इसका एप्लीकेशन फॉर्मेट डाउनलोड कर सकते हैं और डाउनलोड करने के बाद एप्लीकेशन फॉर्मेट को पूर्ण रूप से भरकर चौदह छः दो हज़ार तेईस को शाम को साढ़े पाँच बजे से पहले कार्यालय मुख्य चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी जिला रायपुर छत्तीसगढ़ की जो पते है उस पर पंजीकृत डाक स्पीड पोस्ट रजिस्ट्री के माध्यम से भेज सकते हैं। लिफाफे के ऊपर किस पद के लिए आवेदन करें उसका नाम लिखना है और कैटेगरी जरूर लिखनी है। आयु सीमा की बात करें तो अठारह से सत्तर वर्ष एज क्राइटेरिया है तो अप्लाई कर सकते हैं। एज की काउंटिंग एक जनवरी 2023 को आधार मान के की जाएगी। संविदा की अवधि की बात करें तो इकतीस मार्च 2024 तक ये रहने वाली है। आगे आवेदन शुल्क की बात करें तो दिव्यांगजन, अज्जा, जो अन्य पिछड़ा वर्ग है या महिला, उसके लिए अगर पच्चीस हज़ार रुपये की जो पेमेंट है उसके लिए सौ रुपये फीस और पच्चीस हज़ार से ज़्यादा है तो उसके लिए दो सौ रुपये फीस लगेगी। अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए दो सौ रुपये फीस लगेगी। पच्चीस हज़ार से कम पेमेंट है, अगर पच्चीस हज़ार से पेमेंट किसी के ज़्यादा है तो तीन सौ रुपये फीस लगेगी। अनरिजर्व कैटेगरी के लिए पच्चीस हज़ार से कम पेमेंट है तो तीन सौ रुपये, पच्चीस हज़ार से ज़्यादा पेमेंट है तो चार सौ रुपये लगने वाली है। आवेदन शुल्क है वो किसी भी बैंक के द्वारा जिला स्वास्थ्य समिति रायपुर या डिस्ट्रिक्ट हेल्थ सोसाइटी रायपुर के नाम से जारी डिमांड ड्राफ्ट के साथ जमा करवा सकते हैं और ये डिमांड ड्राफ्ट है वो आपको फॉर्म के साथ भेजना पड़ेगा। कोई भी जो कैंडिडेट्स है वो एक से अधिक आवेदन कर सकता है, लेकिन सभी के लिए डिमांड ड्राफ्ट है वो अलग अलग प्रस्तुत करना होगा। चयन की प्रक्रिया की बात करें तो चयन यहाँ पर दे रखा है, आपत्ति, मेरिट बेस या इंटरव्यू के आधार पर आपका चयन होने वाला है, ये देख सकते हैं, पूरी डिटेल दे रखी है। आवेदन पत्र के साथ आपको पाँचवीं की अंक सूची चतुर्थ श्रेणी के लिए केवल, उसके बाद दसवीं की अंक सूची, जन्म प्रमाण पत्र हेतु बारहवीं की अंक सूची, निर्धारित न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता के प्रत्येक वर्ष की अंक सूची, शैक्षणिक योग्यता की अंक सूची, छत्तीसगढ़ नर्सिंग काउंसिल का जीवित रजिस्ट्रेशन, जिला मेडिकल बोर्ड द्वारा जारी दिव्यांग दिव्यांगता प्रमाण पत्र, वैध जाति प्रमाण पत्र यदि लागू है तो, स्थानीय मूल निवास प्रमाण पत्र, अनुभव यदि किसी में मांगा गया तो उसका अनुभव प्रमाण पत्र, कोई भी पहचान जैसे Aadhaar card, driving licence, voter ID, passport, PAN card इत्यादि की सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी आपको फॉर्म के साथ भेजनी है। लिखित परीक्षा, कौशल परीक्षा या साक्षात्कार हेतु आपको अलग से यहाँ पर सूचना दे दी जाएगी। अनुभव के अंक भी मिलने वाले हैं तो अनुभव प्रमाण पत्र जरूर लगाइएगा साथ में।
अन्य दिशा निर्देश हैं वो यहाँ से देख सकते हैं। ये इसका application format, application format PDF रूप में आप हमारे टेलीग्राम चैनल या व्हाट्सएप ग्रुप से फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। दोनों की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है। ये एप्लीकेशन फॉर्मेट है, इसको पूर्ण रूप से फिलअप करना है, जितने भी डॉक्यूमेंट मांगेंगे उनको लगाना है और डिमांड ड्राफ्ट के द्वारा फीस जमा करवानी है और उसको भेज देना है। तो काफ़ी बढ़िया वैकेंसी है, ज़रूर अप्लाई कीजिएगा और इससे संबंधित कुछ अन्य जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इतनी ही बात करेंगे, मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नई जानकारी, एक नई भर्ती, एक नई न्यूज़ के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।